और सुरेश रैना
And they drop it. He's dropped behind the wicket.
Easy as it gets for a.
और इस मैच में सुरेश रैना जिन्होंने इस मैच में सुरेश रैना जिन्होंने कुछ ही देर पहले।
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का The Exam Toppers परिवार में। भारत के एक और महत्वपूर्ण क्रिकेटर सुरेश रैना ने भी अपने संन्यास की घोषणा कर दी है। तो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सुरेश रैना के बारे में और उनके इतिहास के बारे में। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आपने चैनल को SCBRIBE नहीं किया है तो SCBRIBE कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि बहुत बड़ी और दुखद खबर एक देखने को मिली है, एक तरीके से देखा जाए तो महेंद्र सिंह धोनी के बाद सुरेश रैना के जितने भी फैंस हैं उन सभी के लिए एक दुखद खबर ही है, क्योंकि वे अब क्रिकेट में खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे। भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना ने भी महेंद्र सिंह धोनी के साथ-साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। रैना ने इसकी जानकारी सोशल मीडिया के जरिए प्रदान की है। रैना ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर लिखा है कि आपके साथ क्रिकेट खेलने से बेहतर और कुछ भी नहीं रहा है। पूरे दिल से और गर्व से मैं आपके इस सफ़र में शामिल होने को चुना था और अब मैं आपके साथ ही इस सफ़र को भी खत्म करने की घोषणा करता हूं। सुरेश रैना ने संन्यास की घोषणा से थोड़ी देर पहले महेंद्र सिंह धोनी ने भी संन्यास की घोषणा की थी। इन्होंने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर एक फोटो को शेयर करते हुए लिखा है जिसमें आईपीएल की टीम चेन्नई सुपर किंग्स के साथ बाकी खिलाड़ी केदार जाधव, महेंद्र सिंह धोनी, अंबाती रायडू, कर्ण शर्मा और मोनू आदि दिख रहे हैं। सुरेश रैना ने अपने पूरे 16 साल के करियर में भारत के लिए 18 टेस्ट, 226 वनडे और 78 टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों को खेला है। उन्होंने इस बीच अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 7000 से भी ज़्यादा रनों को बनाया है और टेस्ट क्रिकेट में उनके नाम 778 रन दर्ज हैं। टेस्ट में उनके नाम एक शतक और 7 अर्धशतक भी दर्ज हैं। सुरेश रैना के नाम इंटरनेशनल वनडे में 5615 रन रिकॉर्ड दर्ज हैं। इसके साथ ही जिसमें 5 शतक और 36 अर्धशतक शामिल हैं। सुरेश रैना का वनडे में बेस्ट स्कोर नाबाद 116 रन का रहा है। वहीं 78 टी ट्वेंटी में रैना ने कुल 1605 रन बनाए जिसमें एक शतक व 5 अर्धशतक शामिल हैं। इसके साथ ही सुरेश रैना क्रिकेटों के तीनों फॉर्मेट में शतक लगाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर भी रहे हैं। सुरेश रैना का जन्म उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद जिले के मुरादनगर में 27 नवंबर 1987 को हुआ था। सुरेश रैना के घर का नाम सोनू है। उन्होंने क्रिकेट की ट्रेनिंग लेने के लिए वर्ष 2000 में लखनऊ के गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज में एडमिशन लिया था। दोस्तों, हमें यहाँ पर एक पॉइंट महत्वपूर्ण है, याद रखना है कि गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज कहाँ पर है, तो यह लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। उन्होंने फरवरी 2003 में 16 वर्ष की उम्र में असम के खिलाफ उत्तर प्रदेश रणजी टीम की ओर से डेब्यू करने का मौका मिला। सुरेश रैना ने 2004 में ही अंडर 19 वर्ल्ड कप में 3 अर्धशतक जमाए। यहाँ से उनकी जीवन में क्रिकेट की पारी का एक नया आरंभ होता है, जिसमें 38 गेंद खेली थी मात्र और 90 रनों की तूफानी पारी को खेला था।
इसके बाद रैना ने 2005 में भारतीय टीम के लिए पदार्पण किया और उस दौरान उन्होंने वनडे क्रिकेट से शुरुआत की। उन्होंने अपना पहला वनडे इंटरनेशनल मैच 30 जुलाई 2005 को डाम्बुला में श्रीलंका के विरुद्ध खेला था। इस वनडे सत्र में रैना ने भारत के लिए तिरपन दशमलव सात पाँच की शानदार औसत के साथ 645 रन बनाए थे। इसके बाद 2006 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी में डेब्यू किया और यह भारत का पहला टी ट्वेंटी मैच भी था। इसके बाद रैना को 2010 में धोनी की कप्तानी में श्रीलंका के खिलाफ टेस्ट कैप पहनने का मौका मिला और अपने डेब्यू में ही उन्होंने शतक जड़ने का कारनामा कर दिखाया था। इसके बाद रैना ने अपना आखिरी अंतर्राष्ट्रीय मैच 17 जुलाई 2018 को इंग्लैंड के खिलाफ लीड्स में खेला। इसके बाद वह भारतीय टीम की लिमिटेड ओवर टीम की बाहर से हो गए और फिर कभी वापसी नहीं कर पाए। सुरेश रैना और धोनी दोनों लंबे समय से चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा रहे। दोनों ही खिलाड़ी हाल ही में चेन्नई पहुंचे थे और वहां की चेन्नई कैंप की ट्रेनिंग में भी हिस्सा ले रहे हैं। अब रैना का सारा फोकस यूएई में आयोजित होने वाले आईपीएल 2020 की पारियों पर रहेगा। महेंद्र सिंह धोनी और सुरेश रैना की जोड़ी ऑन और ऑफ फील्ड काफ़ी चर्चित रही है। दोनों इंडियन प्रीमियर लीग अर्थात आईपीएल की शुरुआत से ही चेन्नई सुपर किंग्स के साथ जुड़े हुए हैं और दोनों के बीच की दोस्ती भी काफ़ी चर्चित रही है। ऐसे में दोनों का एक साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट को अलविदा कहना किसी संयोग से कम नहीं है और महेंद्र सिंह धोनी व सुरेश रैना के फैंस के लिए एक बहुत बुरी खबर है। तो यह थी पूरी चर्चा सुरेश रैना के बारे में और उनके जीवन के बारे में। आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप सुरेश रैना के सच्चे फैन हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।